हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel star study centre में। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। आज के इस क्लास में हम सभी देखने वाले हैं मेनली कोशिकांग राइबोसोम, कोशिकांग अंतःप्रद्रव्यी जालिका तथा कोशिकांग गोल्जी उपकरण एवं केंद्रक पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न। बने रहिए क्लास में तक। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर जाता हुआ, खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है हीमोग्लोबिन, दूसरा है ल्यूकोसिन, तीसरा है राइबोफोरिन, चौथा है क्लोरोफिल। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी राइबोफोरिन। खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर राइबोफोरिन प्रोटीन पाई जाती है। अब कार्य क्या करता है? तो राइबोफोरिन राइबोसोम को जालिका पर जुड़ने के लिए सतह प्रदान करता है। अगला प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर, निम्न में किससे एस ई आर यानी स्मूथ Endoplasmic reticulum की उत्पत्ति होती है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है आर ई आर यानी रफ Endoplasmic reticulum से, दूसरा है राइबोसोम से, तीसरा है गोल्जी काय से, चौथा है विकल्प बी व सी दोनों से। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए आर ई आर यानी रफ Endoplasmic reticulum से। रफ Endoplasmic reticulum से S E R smooth endoplasmic reticulum की उत्पत्ति होती है। अगला प्रश्न है, किसमें पाए जाने वाले गोल्जी उपकरण डिक्टियोसोम कहलाते हैं? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है निम्न अकशेरुकियों की कोशिकाओं में, दूसरा है पादप कोशिकाओं में, तीसरा है दोनों में, चौथा है किसी में नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी दोनों में, यानी निम्न अकशेरुकी की कोशिकाओं में तथा पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले क्या भैया गाल्जी उपकरण डिक्टियोसोम कहलाते हैं। अगला प्रश्न है स्क्रीन पर, लिपिड तथा प्रोटीन को संयुक्त रूप से कहते हैं। I hope इस प्रश्न का सही उत्तर सभी लोग नीचे लाइव चैट में कमेंट करेंगे। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है ग्लाइकोप्रोटीन, दूसरा है लिपोप्रोटीन, तीसरा है ग्लाइकोलिपिड, चौथा है सभी।
इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी लिपोप्रोटीन। लिपिड तथा प्रोटीन को संयुक्त रूप से लिपोप्रोटीन कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में किसको लिपोकांड्रिया कहते हैं? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है गाल्जी उपकरण को, दूसरा है आर ई आर को, तीसरा है एस ई आर को, चौथा है लवक को। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए गाल्जी उपकरण को। अब आप सभी लोग सोचेंगे भैया कि गाल्जी उपकरण को लिपोकांड्रिया क्यों कहते हैं, तो बता दें आपको गाल्जी उपकरण में लिपिड की मात्रा अधिक होने के कारण गाल्जी उपकरण को लिपोकांड्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न है, राइबोसोम की खोज का वास्तविक श्रेय जाता है किसको जाता है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है रॉबर्ट ब्राउन को, दूसरा है रॉबिन्सन को, तीसरा है पैलाडे को, चौथा है किसी को नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी पैलाडे को। राइबोसोम की खोज का वास्तविक श्रेय किसको जाता है? पैलाडे को। इसके विषय में बात करें तो पैलाडे ने जंतु कोशिका से राइबोसोम को पृथक करके इसकी संरचना की व्याख्या की थी। क्या की थी पैला, पैलाडे ने? पैलाडे ने जंतु कोशिका से राइबोसोम को पृथक कर इसकी संरचना की व्याख्या की थी। इसी कारण भैया राइबोसोम को और क्या कहते हैं? पैलाडे कण भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में राइबोसोम पाए जाते हैं। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है मुक्त रूप से, दूसरा है बद्ध अवस्था में, तीसरा है गतिशील अवस्था में, चौथा जो ऑप्शन है यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, आप सभी लोग सही कर लीजिए, यहाँ पे ए व सी दोनों होगा। क्या है चौथा ऑप्शन? विकल्प ए व सी दोनों। अब आप सभी लोग इस प्रश्न का राइट आंसर नीचे लाइव चैट में कमेंट करें। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा जी हाँ ऑप्शन डी विकल्प ए व सी दोनों। प्रोकैरियोटिक कोशिका में राइबोसोम मुक्त रूप से गतिशील अवस्था में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन संदेशवाहक आरएनए है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है आरआरएनए, दूसरा है टीआरएनए, तीसरा है एमआरएनए, चौथा है सभी।
इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C M R N A. M R N A यानी मैसेंजर आरएनए, संदेशवाहक आरएनए है। अगला प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया में भाग लेने वाले आरएनए हैं। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है टीआरएनए, दूसरा है एमआरएनए, तीसरा है विकल्प ए व बी दोनों, चौथा है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी विकल्प ए व बी दोनों। प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया में भाग लेने वाले आरएनए कौन है? टीआरएनए तथा एमआरएनए। अगला प्रश्न है, निम्न में किसकी कोशिका बहुकेंद्रीय होती है? आपको बता दें ऐसे प्रश्न अक्सर कंपटीशन में पूछ लिए जाते हैं। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है पैरामीशियम, दूसरा है राइजोपस, तीसरा है अपवंग फफूंद और चौथा है विकल्प बी व सी दोनों। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा जी हाँ ऑप्शन डी विकल्प बी व सी दोनों। राइजोपस तथा अपवंग फफूंद की कोशिका कैसी होती है? बहुकेंद्रकीय होती है। अब आप सभी लोग सोचेंगे कि पैरामीशियम की तो कैसी होती है, तो पैरामीशियम की कोशिका द्विकेंद्रकीय होती है। अगला प्रश्न है, केंद्रक में उपस्थित केंद्रिक को सर्वप्रथम देखा किसने देखा भैया? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है ब्राउन ने, दूसरा है डब्ल्यू फ्लेमिंग, तीसरा है फोंटाना ने, चौथा है हैकल ने। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी फोंटाना ने। केंद्रक में उपस्थित केंद्रिक को सर्वप्रथम किसने देखा? फोंटाना नाम के वैज्ञानिक ने देखा। बात करें डब्ल्यू फ्लेमिंग, किसकी? डब्ल्यू फ्लेमिंग की। तो डब्ल्यू फ्लेमिंग ने गुणसूत्रों के जाल के लिए क्रोमैटिन शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, यूक्रोमैटिन तथा हेट्रोक्रोमैटिन में अंतर है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है यूक्रोमैटिन में अनुलेखन होता है, दूसरा है यूक्रोमैटिन में डीएनए कम होता है, तीसरा है विकल्प बी व सी दोनों, चौथा है अंतर ही नहीं है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी विकल्प ए व बी दोनों। यूक्रोमैटिन में अनुलेखन होता है तथा डीएनए कम होता है, इसलिए यह हेट्रोक्रोमेटिन से अंतर स्पष्ट करता है। आप कहेंगे हेट्रोक्रोमेटिन में क्या होता है, तो ठीक इसी का उल्टा कर दीजिए। हेट्रोक्रोमेटिन में अनुलेखन नहीं होता है और डीएनए अधिक होता है। I hope आज का क्लास समझ में आया होगा। यदि क्लास समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।